तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप 2024-25 में ग्रो एप्लीकेशन से demat account को कैसे क्लोज करेंगे, कैसे डिलीट करेंगे। साथ में अकाउंट को क्लोज करते समय, डिलीट करते समय कुछ ज़रूरी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है, नहीं तो आपका अकाउंट क्लोजर का जो रिक्वेस्ट है उससे रिजेक्ट कर दिया जाता है और लास्ट में आपका demat account क्लोज नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर अकाउंट क्लोज करने का जो प्रोसेस है शुरू से लेकर के अंत तक बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके इसके बारे में। तो देखिए, demat account को क्लोज करने से पहले कुछ ज़रूरी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। जैसे कि अगर आप अकाउंट को क्लोज करने जा रहे हैं तो आप लोग ध्यान रखें कि आपके demat account में किसी भी कंपनी का शेयर बाई नहीं होना चाहिए, यानी कि किसी भी कंपनी का आपके पास होल्डिंग्स नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगर किसी कंपनी का आपने शेयर खरीद करके रखा है या फिर स्टॉक में आपने पैसे इन्वेस्ट करके रखे हैं तो आप उस स्टॉक को, आप उस शेयर को सेल कर दीजिए, बेच दीजिए। ठीक है, बेचने के बाद ही आपका अकाउंट क्लोजर यहाँ पर जो कि सक्सेस होगा। ठीक है, जैसे कि हमारे बहुत सारे भाई लोग क्या करते हैं कि कंपनी का शेयर बाई कर लेते हैं, जैसे स्टॉक में जा करके किसी भी कंपनी का शेयर खरीद करके रख लेते हैं, इसके जब अकाउंट को क्लोज करने की कोशिश करते हैं तो उनका रिक्वेस्ट जो है रिजेक्ट कर दिया जाता है। ठीक, तो आप लोग कोशिश कीजिए कि आपके पास किसी भी कंपनी का शेयर ना हो, किसी भी स्टॉक वगैरह में इन्वेस्टमेंट आपका नहीं होना चाहिए। ठीक है, साथ में आपके जो बैलेंस है, ट्रेडिंग बैलेंस है, यहाँ पर बैलेंस बिल्कुल आपका जीरो होना चाहिए, जैसा कि मेरा बैलेंस यहाँ पर जीरो शो कर रहा है अभी। और किसी भी तरह का नेगेटिव बैलेंस नहीं होना चाहिए, यानी कि माइनस में बैलेंस आपका नहीं होना चाहिए, तभी आपका demat account यहाँ पर क्लोज होगा, नहीं तो क्लोज नहीं हो पाएगा। तो इन चीज़ों को आप लोग ख्याल में रखें, इसके बाद ही demat account close करने के लिए फर्दर प्रोसीड करें। ठीक है, तो बेसिकली demat account को क्लोज करने के लिए एक चीज़ और आप लोग को बता दें कि अगर आप वन टाइम अगर demat account close कर देते हैं ग्रो एप्लीकेशन से, तो आप दोबारा से अपने पैन कार्ड, अपने आधार कार्ड के माध्यम से demat account नहीं खोल पाएंगे। ध्यान रखिएगा, अगर आपने एक बार demat account को क्लोज कर दिया तो यह परमानेंटली क्लोज हो जाएगा, आप दोबारा से रीओपन नहीं कर पाएंगे। इसलिए सोच समझ करके ही आप अपने demat account को क्लोज कीजिएगा। ठीक, इसके बाद क्लोज करने के लिए simply customer support twenty four into seven यहाँ पर लिखा हुआ है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा, जिसमें फिर से कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आ सकता है। ठीक है, जिसमें से सिंपली यहाँ पर फिर से क्लिक करेंगे, मेरे सामने ये आ रहा है, आपके सामने डायरेक्टली ये पेज ओपन होकर के आएगा। ठीक है, इसके बाद सर्च पर क्लिक करेंगे। ठीक, जैसे सर्च पर क्लिक करेंगे लिखेंगे यहाँ पर I want to, ठीक है, I want to close my, ठीक है, ये लिख करके सर्च करेंगे सिंपली demat account, ये लिख करके सिंपली सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसके बाद ये लिख करके चलाएगा, जहां पर आप लोगों के सामने यहाँ पर तीन स्टेप दिखाया जाता है और तीन स्टेप में आप लोगों को यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो है कि आपका जो demat account है इसमें एएमसी यानी कि अकाउंट ओपनिंग का कोई भी चार्जेस नहीं है। साथ में यहाँ पर आपके पास किसी भी तरह का जो है कि आपके आपके पास शेयर या फिर होल्डिंग्स नहीं होना चाहिए। साथ में आप अपने पैन कार्ड के माध्यम से दोबारा से आप जो है कि रीओपन नहीं कर पाएंगे demat account, ठीक है, ग्रो एप्लीकेशन में। तो इस चीज़ का आप लोग ख्याल रखें। इसके बाद सिंपली कॉन्टैक्ट अस आप लोग को दिख रहा होगा, कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद राइज टिकट लिखा हुआ है, किसी के पास रिसीव कॉल भी लिख करके आता है, तो सिंपली यहाँ पर राइज टिकट पर क्लिक करेंगे। जैसे राइज टिकट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा, ठीक है, जिसमें यहाँ पर आप लोग को यहाँ पर डिस्क्राइब करना है कि मैं क्यों अपने demat account को क्लोज करना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं जैसे कि आ, मैं जो है कि demat account, मैं जो है कि ग्रो में ट्रेडिंग नहीं करना चाहता, या फिर ब्रोकरेज चार्जेस ज़्यादा हैं, इस तरीके से समथिंग आप यहाँ पर लिख सकते हैं। और साथ में यहाँ पर जो है कि आप लोग जो है कि स्क्रीनशॉट ऐड करना पड़ेगा अपने पैन कार्ड का, ठीक है। तो चलिए मैं ये करके सिंपली इसके बाद बताता हूँ। या फिर आपके पोर्टफोलियो का स्क्रीनशॉट भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। इसके बाद सिंपली सेंड पर क्लिक करेंगे तो आप लोग को थोड़ा सा वेट करना होगा, और जैसे आप यहाँ पर वेट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का जो है कि टिकट राइज हो जाएगा। यहाँ पर टिकट नंबर भी शो करेगा, टिकट आईडी भी यहाँ पर शो करेगा। यहाँ पर एक लिखा हुआ है, ठीक है, I want to close my demat account due to I have no money for trading, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर as a confirmation we have also send a email to registered email ID regarding your query, ठीक है। Our team is already working on it, you will get a response from, ठीक है, within the next twenty four hours, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके का मेल आ जाएगा, ठीक, uh, जो है कि मैसेज आ जाएगा। अब आप लोग को अपना ईमेल चेक करना होगा। इसके बाद सिंपली आपके ईमेल पर ये मैसेज आएगा जिसमें ये लिखा रहता है thank you, जो है कि ये लिख कर लिख करके चला आता है कि मेरी जो टीम है इस पर काम कर रही है, या आपके जो है कि आपने जो टिकट राइज किया है इस पर कंपनी काम कर रही है, मेरी टीम काम कर रही है और आपका demat account क्लोज हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर आप लोगों को फिर भी अगर लेट लगता है, अगर नहीं हो पाता है, तो दोबारा से आप लोग इस ईमेल पर आइएगा एंड कस्टमर सपोर्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद कस्टमर सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद सिंपली ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा यहाँ पर नंबर पर, ठीक है। और यहाँ पर दोबारा से आप लोगों को जो है कि कांटेक्ट करना होगा, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक, यहाँ पर क्लिक करेंगे दोबारा से और यहाँ पर सिंपली आप लोग को कांटेक्ट करना होगा। दोबारा से आप लोग को यहाँ पर जो राइस टिकट रहेगा यहाँ पर आप लोग को अपडेट शो करेगा। अगर आपका demat account क्लोज नहीं होता है इसके बावजूद भी तो आप लोग को ये नंबर है, सिंपली इस नंबर पर कॉल करना होगा। यहाँ पर कॉल करके आप लोग जानकारी ले सकते हैं कि आखिर आपका demat account क्लोज क्यों नहीं हो रहा है। ये नंबर देख लीजिए, इक्यानवे जीरो अट्ठासी डबल जीरो छः सौ चार। इस नंबर पर आप लोग ट्वेंटी फोर इंटू सेवन है, आप लोग इसमें कॉल करके जानकारी ले सकते हैं कि आखिर आपका demat account क्लोज क्यों नहीं हुआ। तो I hope कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से जो है कि demat account क्लोज करने का जो प्रोसेस है आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप पता चल गया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलता हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।